सभी को नमस्कार, हिंदू एडिटोरियल में आज, आर्थिक गतिशीलता और असमानता, इसे देखें, संदर्ब, भारत में वर्ष उन्नी सोई क्यानवे की उड़ारी करण के पस्चात आर्थिक असमानता में तीवर गती से वृद्धी हुई है, बढ़ती आर्थिक असमानता आर्थिक गतिशीलता के गहर समावेशी स्वरू पर प्रश्न चिनह लगाती है, ओकसफेम की संपती पर वार्षिक रिपोर्ट 2019 के अनुसार, भारत के टॉप एक प्रतिशत, लोग 49 प्रतिशत अधिक अमीर हुए हैं, जबकि इसी अवधी में देश के बॉटम पर स्थित आधि आबादी की संपती में मात्र तीन प्रतिशत की व्रिधी हुई है, ग्लोबल वेल्ट रिपोर्ट जी डबलूर 2018 के अनुसार, भारत के टॉप 10 प्रतिशत अमीर लोग देश की 77.4 प्रतिशत संपती को धारण करते हैं, जिसमें 1 प्रतिशत सबसे अमीर लोग देश की 51.5 प्रतिशत संपती के मालिक हैं, वहीं देश के बॉटम पर स्थित 60 प्रतिशत लोग सिर्फ 4.7 प्रतिशत संपती के धारण हैं, जी डबलूर रिपोर्ट 2017 के अनुसार, वर्ष 2002 से 2012 के बीच देश के बॉटम पर स्थित 50 प्रतिशत लोगों की संपती 8.1 प्रतिशत से 4.2 प्रतिशत हो गई जबकि इसी अवधी में देश के एक प्रतिशत सबसे अमीर लोगों की समपत्ती बढ़कर 15.7 प्रतिशत से 25.7 प्रतिशत हो गई G.W.R. के आंकणों के अनुसार सिर्फ इंडोनेशिया एवर्म अमेरिका के टॉप एक प्रतिशत लोगों की समपत्ति भारत के अनुपात से अधिक है क्या होती है आर्थिक गतिशीलता? आर्थिक गतिशीलता एक निष्चित अवधी में लोगों की आर्थिक स्थिति में आने वाले बदलाव को परदेशित करती है किसी व्यक्ति अत्वा परिवार के जीवनकाल अत्वा उसकी पीडियों के बीच आयत तथा सामाजिक प्रस्थिती में आने वाले सुधार को आर्थिक गती शीलता के रूप में व्यक्त करते हैं यह गती शीलता पीडियों के बीच या अंतर पीडिय गत अत्वा व्यक्ति के जीवना काल में हो सकती है गतिशीलता निर्पेक्ष अत्वसा पेक्ष भी हो सकती है विश्व बेंक डार्ट मौत विश्व विद्याले तथा मेट संस्थान के अर्थ शास्त्रियों के द्वारा किये गए एक अध्ययन से यह बात सामने आई है कि भारत के लोगों की अंतरपी इडिगत गतिशीलता 1990 में हुए उड़ारी करण के पस्चात स्थिर ही रही है अर्थिक असमानता पर आर्थिक असमानता के कारण उत्पन आर्थिक असमानता दीरिगकाल में लोगों के कल्यान को नकारात्मक रूप से प्रभावित करती है आर्थिक असमानता के नकारात्म प्रभावों को कम करने की क्रमता रखती है यदि अन्यकारकों को अगर प्रडस्त मान लिया जाए तो ऐसी अर्थविवस्था जहां अधिक आर्थिक गतिशीलता है, कम गतिशीलता वाली अर्थविवस्था के सापेक्ष में अधिक आये एवन उभोग की समानता के परिणा भारत में आर्थिक गतिशीलता में बाधक, गरीबी, अध्यनों में यह तथे सामने आया है कि भारत में गतिशीलता की दरकम होने का एक प्रमुख कारण भारत में बड़ी संख्या में गरीब आबादी का होना है संपत्ति एवन आये में असमानता, विभी नायस तरों के यह बड़ती असमानता ने भारत में आर्थिक गतिशीलता की गति को धीमा किया है गरामीन अबादी, भारत की लगभग सत्तर प्रतिशत आबादी आर्थिक शेतर के बेहत सीमित अफसरों के साथ गरामीन शेतर में निवास करती है, यह स्थिती बड़ी जन संख्या के माना जाता है, अशिक्षा का उचस्तर तथा गुणविता प्रक्षिक्षा का नियूंस्तर भारत में उर्द्वगामी गतिशीलता के लिए सबसे बड़ी रुकावट है सामाजिक करक जाती एवन धर्म, भारत में पिछडी जातियों SCSTOBC के लिए अफसर की पहुंच सीमित होती है, इससे इन जातियों की आर्थिक गतिशीलता भी कम होती है, इसी प्रकार अलपसंख्यक समदाएं, विशेश कर मुसलिम के प्रती दुरह ग्रह तथा अफसरों की सीमिता के कारण सबसे कम आर्थिक गतिशीलता देखने को मिलती है, निशकर्ष, भारत में ऐसे ने रहने से गरीबी के दुश्चक्र में उलच जाते हैं, इस परिप्रेक्ष में भारत में असमानता गंभीर परणामों के उद्भव का कारण बनती है, भारत के संदर्ब में आर्थिक गतिशीलता के अध्ययन ने उस पारम परिक विचार को चुनावती दी है, जिसके अन जो हाशेये पर स्थित लोगों की आर्थिक स्थिती को सुधारने के लिए क्रियानवित किये डा रहे हैं, विभिनस थाई उपायों के स्थान पर सरकार को गरीब परिवारों की आर्थिक स्थिती को स्थाई रूप से सुधारने का प्रयास करना चाहिए, इसके लिए सरकार क्षमता निर्मान और संपत्ती के पुनर्वित्रन जैसे उपायों को अपना सकती है भारत में समावेशी विकास को बल दे कर जाती दर्म लिंग तथा ग्रामीन शहरी के मद्या विद्यमान अंतर को कम किया जा सकता है इस से भारत में तीवर आर्थिक गतिशीलता को प्राप् असमानता को कम करती है विवेच न दे इस वीडियो की टिपणी के क्षेतर में अपने उत्तर पोस्ट करें इस वीडियो को लाइक शेयर और शेयर करें और हमारे टेलीग्राम चानल को भी देखें इस वीडियो के विवरण में लिंक है आपका दिन शुभ हो झाल झाल